आज का यह वीडियो आपके लिए रामबाण साबित होने वाला है, क्योंकि न्यू पैटर्न पर आधारित गणित के मॉडल सेट वन को सॉल्व करने वाले हैं, जिसमें आपको 100 प्रश्न मिलेगा और ऐसे ही आपको लगातार पाँच मॉडल सेट कंप्लीट करने वाले हैं। तो समझिए कि 500 क्वेश्चन आपको याद हो जाएगा केवल गणित से, तो कोई भी दिक्कत होने वाले नहीं है। और आपको पता है कि जो बच्चे मॉडल सेट परीक्षा से पहले सॉल्व करते हैं वही बच्चे अक्सर परीक्षा में बढ़िया अंक से पास होते हैं। तो प्रत्येक सब्जेक्ट का हम पाँच पाँच मॉडल सेट आपको कंप्लीट करा रहे हैं। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए, क्योंकि जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे आपको आगे से वीडियो नहीं मिल पाएगा। और हाँ, अगर आप कुछ भी नहीं पढ़े हैं ना, मैथ से एकदम डर लगता है, गणित से डर लगता है, तो आज यह वीडियो देख लीजिए कंप्लीट, आपको डर अंदर से खत्म हो जाएगा, क्योंकि काफ़ी कमाल तरीके से आपको हम बताने वाले हैं। तो ये देखते हैं पहला प्रश्न क्या कह रहा है और अंतिम तक प्रश्न क्या है और आप कितने प्रश्न का जवाब बिल्कुल सही दे पाते हैं। इसी तरह सभी सब्जेक्ट का मॉडल सेट आप कंप्लीट कीजिए और अपने तैयारी को बेहतर बनाइए। सबसे पहला नंबर प्रश्न काफ़ी कमाल का प्रश्न है कि यदि साइन थीटा बराबर कॉस थीटा हो तो थीटा का वैल्यू कितना होता है। तो देखिए, जब साइन थीटा बराबर कॉस थीटा होता है तो थीटा का जो वैल्यू होता है वो 45 डिग्री होता है, यानी कि ऑप्शन डी नंबर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि साइन पैंतालीस का जो मान होता है और कॉस पैंतालीस का जो मान होता है दोनों आपस में बराबर होता है। अगर आपको पता है तो फटाफट बताते जाइए और नहीं पता है तो ध्यान से आप अपने दिमाग को शांत करके बढ़िया से सुनिए, सब कुछ समझ में आ जाएगा। आप कुछ भी नहीं है पढ़े हैं तो भी कोई दिक्कत आपको होने वाला नहीं है। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, काफ़ी आसान प्रश्न है, आपको कई बार बताया है कि एक वृत्त का व्यास अगर 14 सेंटीमीटर दिया गया हो तो इसकी परिधि क्या होगी। देखिए आप इसे दो तरीके से बना सकते हैं, एक तो इसे आप आर का वैल्यू निकल के बना सकते हैं, और नहीं तो डायरेक्ट आप बना सकते हैं पाई डी का फार्मूला लगा करके। तो पाई का वैल्यू आप लोग जानते हैं कि बाईस बट्टे सात होती है और डी का वैल्यू यहाँ पे दिया गया है चौदह, तो यहाँ पे सात से कटा देंगे, इसे क्या हो जाएगा दो हो जाएगा और बाईस दूनी चौवालीस कितना हो जाएगा इसका चौवालीस सेंटीमीटर जो हो जाएगा आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए काफ़ी कमाल का बाबू प्रश्न है, बहुत ही शानदार है, काफ़ी ईजी है, है ना। बस आपके सोचने पे डिपेंड करता है, बस आप बढ़िया से सोचिए समझिए, है ना, कोई भी दिक्कत होने वाला नहीं है, है ना। मैं आपको गारंटी दिलाता हूँ कि पाँच सेट अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं लगातार आप मैथ का भी, तो आपका समझिए कि कंप्लीट मैथ की तैयारी हो जाएगी और आपको एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। जो सौ में से पचास बनाने को आएगा ना तो पचास ज़रूर बना दीजिएगा, है ना। तो बढ़िया से सभी वीडियो लगातार देखिएगा ज़रूर। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ठीक है, जिससे आगे से वीडियो मिले और लाइक करके कमेंट करके मेरा मनोबल बढ़ाते रहिए। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि बिंदुओं माइनस पाँच का सात और माइनस वन का तीन के बीच की जो दूरी होगी वो क्या होगी। तो दूरी सूत्र से आप निकाल लीजिए, है ना, या आप बस इतना याद रखिएगा कि रूट लगा देना है और यहाँ पे क्या करना है, जो ये दूसरा वाला जो मान दिया गया ना उसमें का पहला वाला और जो पहले दिया गया है उसमें का पहला वाला, ये दोनों घटा करके स्क्वायर कर देना है। यानी कि माइनस वन जो है इसमें से घटाना है माइनस फाइव को, तो माइनस फाइव को घटेगा तो प्लस हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा प्लस फाइव। तो माइनस वन है और प्लस फाइव हो गया तो क्या हो जाएगा, अब तो प्लस का, ए, अब तो प्लस का फोर हो जाएगा ना, तो प्लस फोर का स्क्वायर कीजिए कितना होगा सोलह हो जाएगा। अब प्लस, अब देखिए अब इसके बाद से क्या करना है कि जो ये तीन दिया गया ना इसमें का अब इसमें से इसको घटा देना है, यानी कि तीन में से सात को घटा करके स्क्वायर कर देना है। तो तीन में से सात को घटाएगा कितना होगा, माइनस का चार होगा। अब माइनस का चार का स्क्वायर कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, तो सोलह हो जाएगा। तो यहाँ पे सोलह लिख दीजिए। अब देखिए इसको जोड़ दीजिए, तो दोनों को जोड़िएगा तो हो जाएगा बत्तीस। अब बत्तीस को रूट से बाहर कर दीजिए, तो रूट से बाहर कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, आपका ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा कि फोर रूट टू हो जाएगा, है ना। प्रश्न देखिए काफी कमाल का प्रश्न है कि यदि द्विघात समीकरण b x square plus a x plus c बराबर जीरो की मूल समान हो तो क्या होगा। तो समान हो तो क्या होगा, आप सभी को पता है कि जब समान होता है तो डी बराबर क्या होता है, तो जीरो होता है। अब यहाँ पे डी का वैल्यू आप लोग जानते थे कि b square minus four a c, है ना, उसके बाद से बराबर हो जाएगा जीरो। लेकिन यहाँ पे हम ये चीज़ कब लिखते थे, जब ए एक्स स्क्वायर होता था तब। लेकिन यहाँ पे जो है अब बी एक्स स्क्वायर हो गया है, यानी कि ए के बदले बी और बी के बदले ए हो गया है। तो उसी प्रकार से यहाँ पे भी हम चेंज कर देंगे, यहाँ पे जो बी है यहाँ पे हम लोग ए कर देंगे और यहाँ पे ए है तो इसे हम लोग कर देंगे बी। अब क्या बन जाएगा, A square minus four B C बराबर जीरो। तो A square minus four B C बराबर जीरो कहाँ पे दिया गया है, तो ऑप्शन डी नंबर में दिया गया है। तो आपका ऑप्शन डी नंबर जो होगा आपका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। ठीक है, जिनको भी आता है प्रश्न का उत्तर वो ध्यान से देखेंगे, है ना। चलिए उनका रिवाइज हो जाएगा बढ़िया से, और जिनको नहीं आता है, कुछ भी नहीं आता है तो कोई दिक्कत होने वाला नहीं है, आपको काफ़ी बढ़िया से समझ में आ जाएगा। देखिए अगला प्रश्न कह रहा है कि बिंदु दो कमा तीन की दूरी मूल बिंदु से क्या होगी। तो देखिए मूल बिंदु से दूरी जब भी आपको पूछेगा तो कुछ भी नहीं करना है, बस आपको एक रूट लगा देनी है, ठीक है, और दोनों का स्क्वायर करके जोड़ देनी है, यानी कि दो का स्क्वायर हो जाएगा चार और तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ, तो नौ चार कितना हो गया, रूट का तेरह। तो ये आपका तेरह जो होगा वह आंसर हो जाएगा। कुछ भी नहीं करना है, काफ़ी आसान है बाबू, है ना। देखिए काफ़ी आसान है, आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए काफ़ी बढ़िया है। अगला देखिए, अगला प्रश्न हम सभी के कह रहा है कि निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार जो है वह शांत है। इसमें से किसका दशमलव प्रसार शांत है, तो दशमलव प्रसार उसी का शांत होता है जिसके हर के गुणनखंड में केवल दो और पाँच आता है। तो देखिए यहाँ से कि किसके हर के गुणनखंड में दो और पाँच होगा, तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन जो ए नंबर ही दिया गया है तीन बटे आठ, और तीन बटे आठ में जो है वह नीचे हर क्या है, आठ है। तो आठ को आप क्या लिख सकते हैं, आपको आ, आप आठ को यही नहीं लिख सकते हैं, दो गुने दो गुने दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ। तो देखिए यहाँ पे जो केवल है केवल दो निकला है, है ना, तो दो निकला है, इसका मतलब हो गया कि यह आपका शांत संख्या हो जाएगा। तो बिल्कुल इसका आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बस आपको इतना ही ध्यान में रखना है कि नीचे जो हर का मान दिया गया होगा उसे हम लोग गुणखंड करेंगे, अगर उसमें दो या पाँच आता है, है ना, तो अब तो वह शांत होगा, और उसके अलावा कोई दूसरा संख्या आ जाता है तो अब तो क्या हो जाएगा, अशांत हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, काफ़ी शानदार प्रश्न है, है ना। अगला प्रश्न है कि बिंदुओं माइनस तीन माइनस दो कमा तीन और चार कमा वन को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु का नियामक ज्ञात कीजिए। अब देखिए रेखाखंड के मध्य बिंदु का नियामक जब भी आपसे पूछेगा तो ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है।
मेरा ये बात याद करके रखिएगा, ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है कि कैसे बनेगा क्या बनेगा, कुछ भी नहीं करना है। देखिए ध्यान से, इसमें का पहला वाला और इसमें का पहला वाला जोड़ करके दो से भाग दे दीजिए, तो माइनस दो और प्लस चार कितना हो जाएगा, दो बट्टे दो, तो भाग दीजिएगा कितना हो जाएगा एक। और फिर इसमें का दो ए, बाद वाला संख्या और इसमें का बाद वाला संख्या यानी कि तीन और प्लस वन, तो तीन प्लस वन जोड़िएगा बट्टा दो से भाग दीजिए तो चार बट्टे दो, यानी ये आ जाएगा दो, यानी एक कामा दो जो होगा आपका उत्तर हो जाएगा। तो एक कामा दो कहाँ पे दिया गया है, तो आपको ऑप्शन नंबर ए दिया गया है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही उत्तर, उत्तर हो जाएगा। यही सीधे परीक्षा में आपके प्रश्न पूछा जाएगा, केवल यहाँ से अंक चेंज कर दिया जाएगा, तो आपको कुछ भी नहीं। देखिए यहाँ पे ध्यान देने, इसलिए देखिए आपको हम जो है अंक चेंज करने की वजह से आपको केवल आंसर नहीं बता रहे हैं, आपको पूरे डिटेल्स के साथ बता रहे हैं ताकि दिक्कत ना हो। अंक चेंज करके आएगा तो आपको जोड़ करके या जो भी आपको मेथड बता रहे हैं उस मेथड से आपको किसी भी प्रश्न को क्या करना है, सॉल्व कर देना है ना। चलिए अगला नंबर प्रश्न देखिए, काफ़ी कमाल का प्रश्न है कि एक लंबवृत्तीय बेलन जिसकी त्रिज्या आर तथा ऊंचाई एच हो तो वक्र पृष्ठीय जो क्षेत्रफल होगा क्या होगा। तो आप सभी का ये तो आपका फॉर्मूला ही हो गया, सूत्र ही हो गया कि टू पाई आर एच होता है, यानी कि टू पाई आर एच जो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और जिनको भी पता है वह फटाफट से नीचे कमेंट करके हमें बताते रहिएगा का कि इसका जो बिल्कुल सही उत्तर क्या होगा, है ना। तो कह रहा है अगला प्रश्न कि सेक साठ डिग्री का वैल्यू जो होता है वह कितना होता है। सेक साठ डिग्री का वैल्यू कितना होता है, तो देखिए सेक साठ डिग्री का जो वैल्यू होता है वह दो होता है। क्या होता है, दो होता है, यानी कि ऑप्शन जो हो जाएगा आपका सी नंबर बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, काफी कमाल का प्रश्न। देखिए धीरे धीरे आपको बता रहे हैं जिससे कि दिक्कत ना हो, पूरी पूरी समझ में आए। वीडियो को स्किप मत कीजिए, वीडियो को भगाइए मत, वीडियो को भगाएंगे स्किप करेंगे फिर दिक्कत हो जाएगा आपको, है ना। चलिए बढ़िया से एकदम शांत जगह बैठ करके कान में ईयरफोन लगा करके आप शांत जगह बैठ करके देखिए, सब चीज़ समझ में आ जाएगा आपको। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सार्वंतर डी हो सकता है। तो देखिए सार्वंतर जो डी है वो आपका शून्य भी हो सकता है, धनात्मक भी, भी संख्या आ सकता है, ऋणात्मक में भी आ सकता है, यानी कि इनमें से सभी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जब आप देखते हैं कि एपी में जब कोई संख्या रहती है वहाँ पे आप डी का वैल्यू निकालते हैं तो कभी कभी जीरो निकल के आ जाता है, कभी धनात्मक में कोई यानी कि प्लस में कोई संख्या आता है, कभी कभी माइनस में संख्या आ जाता है, तो ये तो सभी हो सकती है। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, काफ़ी कमाल का प्रश्न है ग्यारह नंबर कि five plus three root two क्या है। Five plus three root two क्या है, बिल्कुल आप बताइए क्या है। हाँ, तो यह एक प्रकार की अपरिमेय संख्या है। अब अपरिमेय संख्या क्यों है? क्योंकि आप सभी को सिद्ध करने को बताया गया था कि रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, और अपरिमेय संख्या जब किसी संख्या को गुणा या जोड़ा या भाग किया जाए तो वो सभी संख्या जो होती है वो अपरिमेय हो जाती है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए काफ़ी शानदार क्वेश्चन है, कह रहा है क्वेश्चन कि निम्न में कौन अभाज्य संख्या है। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए नंबर कह रहा है अट्ठाईस, ऑप्शन बी कह रहा है कि उनहत्तर, ऑप्शन सी कह रहा है इकहत्तर और ऑप्शन डी कह रहा है कि तिरसठ।
अभाज्य संख्या। तो अभाज्य संख्या देखिए कौन होता है, जिसका गुणनखंड यानी कि जो केवल दो ही संख्या से विभाजित हो सकता है, किसी और तीसरा संख्या से विभाजित नहीं हो, वही आपका क्या होगा, तो अभाज्य संख्या होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया था इकहत्तर, तो इकहत्तर कौन कौन संख्या से भाग लग सकता है, तो एक एक से और एक इकहत्तर से, तो ये दो ही गुना संख्या से भाग लग रहा है, अब तीसरा संख्या से तो भाग लग ही नहीं सकता है। तो ऐसा कोई भी ऐसा संख्या हो जिसका दो गुणनखंड हो, उससे ज़्यादा गुणनखंड नहीं हो, वही आपका क्या होता है, अभाज्य संख्या होती है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा, है ना। समझ में आ रहा है ना? चलिए समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है तो लाइक कर दीजिए, समझते जाइए। पांच मॉडल सेट आप लगातार कर लीजिए, कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में कौन अपरिमेय नहीं है। अब देखिए अपरिमेय नहीं है कहने का मतलब हो गया कि वो परिमेय होना चाहिए। तो अब देखिए यहाँ पे अपरिमेय कौन नहीं है, यानी कि कौन जो है परिमेय है। तो देखिए रूट सात है, तो रूट सात को बाहर नहीं कर सकते, यानी कि ये तो आपका अपरिमेय हो गया। रूट तेरह है, इसे भी बाहर नहीं कर सकते, ये भी आपका अपरिमेय हो गया। रूट पच्चीस दिया गया है, तो रूट पच्चीस को जो है आप क्या लिख सकते हैं, फाइव इंटू फाइव लिख सकते हैं। और आप जानते हैं कि रूट में से दो को संख्या में से एक संख्या बाहर आ जाते हैं, पाँच बाहर आ जाएगा, यानी कि पाँच आ गया बाहर, तो पाँच बटे आप वन लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, तो बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि पाँच में वन से भाग देंगे तो पाँच ही आएगा। तो यह पी बटे क्यू के रूप में आ गया कि नहीं आ गया, तो जो संख्या पी बटे क्यू के रूप में आ जाएगा वही आपकी क्या हो जाएगी, परिमेय संख्या हो जाएगी, यानी कि अपरिमेय नहीं होगी। ये चीज़ को समझिए, क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो यानी कि ऑप्शन आपका सी नंबर हो जाएगा। ठीक है, समझते जाइए। देखिए अंक चेंज करके सीधे प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा और वहां पे जब जाइएगा ना तो काफ़ी बढ़िया मजा आएगा जब आप प्रश्न देखिएगा, जब आपको हम पढ़ाए हैं और याद करके रखेंगे आप। तो अगला देखिए प्रश्न क्या करा है कि निम्नलिखित में से किस परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार जो है वह शांत है। इसमें से किसका दशमलव प्रसार शांत है? अभी आपको बताएं कि शांत कब होता है, जब उसके हर के गुणनखंड में क्या होता है, केवल दो और पाँच होता है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपका बी नंबर में दिया गया है कि ग्यारह बटे एक सौ साठ, ग्यारह बटे जो एक सौ साठ दिया गया है, यानी कि एक सौ साठ को जब आप गुणनखंड कीजिएगा तो यहाँ हो जाएगा कितना, दो, तो कितना हो जाएगा अस्सी, फिर यहाँ दो से कीजिएगा तो हो जाएगा चालीस, फिर यहाँ दो से कीजिएगा हो जाएगा कितना बीस, करके दिखा देते हैं आपको, फिर दो से कीजिएगा कितना हो जाएगा दस, और दस जो है तो इसे आप दो से कीजिएगा हो जाएगा पाँच, और फिर पाँच से कीजिएगा तो हो जाएगा वन। अब देखिए केवल यहाँ पे दो और पाँच आ रहा है, इसके अलावा कोई दूसरा संख्या नहीं आ रहा है। तो जब केवल दो और पाँच आएगा तो यही आपका क्या हो जाएगा, आपका जो है और ऐसा शांत संख्या हो जाएगी, यानी कि ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ सॉल्व करके दिखा देते हैं। तो अगर आपके ऑप्शन में ये रहेगा याद कर लीजिए, अगर ऑप्शन में रहेगा तो फटाफट से टिक कर दीजिएगा, वहाँ पे आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं होगी, समय बच जाएगा आपका। अगला देखिए प्रश्न कह रहे हैं कि दो लगातार सम संख्याओं का महत्तम समापवर्तक क्या होता है। तो देखिए कई बच्चे क्या करते हैं, इसे याद कर लेते हैं कि दो सम संख्याओं का, दो लगातार सम संख्याओं का महत्तम समापवर्तक दो होता है। बिल्कुल दो होता है, कैसे होता है ये भी समझ लीजिए। देखिए दो लगातार सम संख्या, तो दो लगातार सम संख्या कौन कौन हो सकता है, एक दो हो सकता है, चार हो सकता है। तो दो और चार को मौसा निकालेंगे क्या होगा, दो दूनी चार, यहाँ पे कट जाएगा ये।
तो यहाँ वाला का मसा होता है तो दो मसा आ गया। या आप गुणखंड विधि से भी निकाल सकते हैं। और आगे बात करते हैं, मान लीजिए चार और छः के लगातार कह रहा है तो चार और छः हो सकता है। तो चार और छः का जब मसा निकलेगा तो चार एकम चार, यहाँ पे हो जाएगा इतना दो, और दो से फिर कीजिएगा तो यहाँ पे चार, और फिर के अंदर दो दूनी चार, यानी कि फिर ये कट गया। तो यानी कि दो लगातार संख्या हो गई तो उसकी जो मसा निकल के आएगी वह केवल दो निकल के आएगी। तो आप याद ही कर सकते हैं, आप मेथड समझ रहिए, अगर आप आगे आप पढ़-, पढ़ाई करते हैं तो ये चीज़ जानना काफ़ी ज़रूरी है आपको, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखिए, काफ़ी कमाल का प्रश्न है और देखिए ये ट्रिक के माध्यम से भी बन सकता है। प्रश्न कह रहा है कि यदि अल्फा तथा बीटा द्विघात बहुपद x square plus x minus two के शून्यक हो तो वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा का वैल्यू क्या होगा। तो आपको कई बार ट्रिक बताए थे कि क्या करना है आपको, वन बटे अल्फा प्लस अगर वन बटे बीटा का जो वैल्यू आपको निकालना होता है तो क्या करिए, आप एक बटा लगा दीजिए, ठीक है। अब उसके बाद से क्या कीजिए कि बीच वाला मान लिख दीजिए। तो बीच वाला मान कितना है, एक्स, एक्स का गुणांक क्या है वन, है ना, तो हो गया आपका वन, ठीक है। उसके बाद से नीचे वाले जो आपको लिखना है वह क्या करना है, जो सबसे अंतिम में है ना, यहाँ पे माइनस दो, तो माइनस दो लिख दीजिए, ठीक है। चलिए अब उसके बाद से क्या करना है, जो बीच वाला जो संख्या है ना, अगर उसमें माइनस होगा, ठीक है, तो हटा दीजिएगा, नहीं होगा तो लगा दीजिएगा। तो एक्स में माइनस तो नहीं था तो इसलिए हम इसे लगा देंगे, तो लगा देंगे तो माइनस माइनस अब तो कट जाएगा, यानी कि वन बटे टू इसका जो हो जाएगा वह आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। तो वन बटे टू आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगर आप कहिए कि सर इसे आप सॉल्व करके भी बता दीजिए तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए सबसे पहले आप अल्फा प्लस बीटा निकालिएगा, फिर अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, माइनस बी बटे ए, तो माइनस बी यानी कि माइनस वन अब बटे वन यानी कि हो जाएगा माइनस का वन। फिर अल्फा इंटू बीटा निकालिएगा तो ये होता है सी बटे ए, तो यहाँ पे माइनस टू बटे वन तो हो जाएगा क्या, क्या चीज़, माइनस का टू। अब यहाँ पे जब माइनस का टू हो गया, ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, अब यहाँ से वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा को सॉल्व करना है। अब इसका आप एलसीएम लीजिएगा, इतना ज़्यादा प्रोसेस है। अब उसका अल्फा से अल्फा कट जाएगा, हो जाएगा बीटा, और फिर बीटा से बीटा कट जाएगा, हो जाएगा अल्फा। अब यहाँ पे जो है बीटा प्लस अल्फा चाहे अल्फा प्लस बीटा का मान क्या निकला था, माइनस वन, अल्फा इंटू बीटा का मान क्या निकला था, माइनस का टू। अब माइनस माइनस कट गया, बच गया वन बटा टू। तो यही ना मान हम आपको लेकर के आए थे। तो कितना ईजी ट्रिक था, कुछ भी नहीं करना है। वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा का अगर वैल्यू कहीं पे भी निकालना है तो एक बाटा लगाइए, अब बीच वाला मान लिख दीजिए, तो बीच वाला का गुणांक क्या है वन, और उसके बाद अंतिम वाला शब्द का, अ, शब्द लिख दीजिए, मतलब कि अंक लिख दीजिए, तो हो जाएगा माइनस टू। अगर इसमें माइनस होगा तो माइनस को हटा दीजिएगा, नहीं हो तो लगा दीजिएगा, तो माइनस नहीं है तो माइनस लगा दीजिए, तो क्या हो गया माइनस माइनस प्लस हो गया, अब क्या हो गया वन बटा टू। अभी तो वही चीज़ आया ना, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा ना। तो ये ट्रिक भी जाने रहिए, है ना, जिस विधि से आप बनाना चाहते हैं बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि यदि किसी समानांतर श्रेणी का एनवा पद अगर ए एन प्लस बी के रूप का होता है तो इसका पदांतर क्या होता है। देखिए तो ए एन जब भी होता है, इसमें ध्यान से देखिएगा, कि पदांतर निकालने के लिए कभी हम लोग को एपी में होना काफ़ी ज़रूरी है, तो एपी में से पहले लाइए। तो एपी में लाने के लिए से क्या करेंगे, सबसे पहले एन के बदले कोई वैल्यू मान लीजिए, जैसे कि एन बराबर वन टू थ्री फोर मान लेते हैं। तो एन के बदले अगर पहली बार हम लोग वन रखते हैं तो ए एन के जगह वन आ प्लस बी, यानी कि ए में वन से गुणा करेंगे तो हो जाएगा ए आ प्लस बी। तो ए प्लस बी जो है निकल के आया हम लोग का पहला पद निकल के आ गया। अब उसके बाद से जब वन रख लिए तो टू रखेंगे तो ए गुने टू प्लस बी। अब क्या होगा, ए में टू से गुणा करेंगे क्या हो जाएगा, टू ए अब प्लस का बी। तो ये हो गया हम लोग का दूसरा पद। अब डी कैसे निकाला जाता है, तो दूसरा पद में से पहला पद को घटा दीजिए, यानी कि टू ए प्लस बी में से घटा देना है किसको, आपको टू ए प्लस बी में से आपको घटा देना है ए प्लस बी को। अब कई बच्चे क्या करते हैं, ये कोष्टक नहीं देते हैं, और कोष्टक नहीं देते हैं तभी उनसे हो जाता है गलती। तो देखिए ये पूरे पद को घटाया होता है ना, मतलब घटाना होता है ना कि पहला पद को घटा दीजिए दूसरा पद में से, तो पहला पद तो टोटल ए प्लस बी था ना, तो ए प्लस बी को घटाना है, है ना। तो ये कोष्टक देना काफ़ी ज़रूरी है। तो two A plus two, two A का टू ए, अब बी का बी, अब माइनस का, अब माइनस प्लस यहाँ पे है तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, यानी कि ए, अब फिर माइनस क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा बी। अब देखिए यहाँ से माइनस बी से माइनस बी कट गया, और टू ए में से ए गो ए खत्म हो जाएगा, बच जाएगा कितना, ए गो ए। तो ए ए कितना हो गया, आ, हो गया आपका, केवल ए बचेगा, तो आपका ए नंबर आपका क्या हो जाएगा, बी नंबर जो होगा करेक्ट उत्तर हो जाएगा। यहाँ के पदांतर जो हो जाएगा वह ए हो जाएगा। समझ में आ रहा है कैसे बन रहा है। चलिए अगला देखिए प्रश्न कह रहा है काफ़ी शानदार कि बिंदु पी छः कमा माइनस पाँच का भुज क्या है। अब देखिए भुज जब भी पूछेगा ना तो पहले वाला जो संख्या होगा ना वही लिख दीजिएगा, यानी कि यहाँ पे पहला वाला संख्या क्या है, इसमें छः है, तो छः आपका भुज हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन आपका ई नंबर हो जाएगा। और यहाँ पे अगर कोटि पूछता तो माइनस पाँच हो जाता, लेकिन यहाँ पे भुज पूछ रहा है तो माइनस का सिक्स हो जाएगा, है ना। तो मज़ा आ रहा है, समझ में आ रहा है, कुछ लग रहा है कि सर हम लोग पढ़ रहे हैं, आप लोग पढ़ रहे हैं, कुछ आपकी मदद हो रही है, आपकी आप परीक्षा में कुछ अच्छा कर सकते हैं, तो आप लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, है ना, जिससे कि आगे से वीडियो मिले और काफ़ी बढ़िया से आप पढ़ाई कर सके, आप बढ़िया से परीक्षा में पास हो सकें। देखिए अगला प्रश्न कह रहा है कि बिंदु दो कमा तीन स्थित है। जो बिंदु दो कमा तीन है वह कहाँ पे स्थित है, तो देखिए बिंदु दो कमा तीन, देखिए यहाँ पे अंक से मतलब नहीं होता है कि दो कमा तीन है या चार कमा तीन है या पाँच कमा तीन है, उससे मतलब नहीं है। मतलब इस चीज़ से है कि यहाँ पे ये जो संख्या जो दिया गया है वह दोनों प्लस में है कि दोनों माइनस में है, या ये गो प्लस में है ये गो माइनस में है। तो अगर दोनों प्लस में होगा तो वह प्रथम पाद में होगा, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए में। आप कभी कभी पाद के जगह दे देता है चतुर्थांश, तो यहाँ पे अंक का कोई मतलब नहीं है, केवल यहाँ पे जो मतलब है वह प्लस और माइनस से। तो यहाँ पे दोनों संख्या किस में है, प्लस प्लस में है, तो प्लस प्लस में जब भी होगा तो वह प्रथम पाद में हो जाएगा, तो इसे आप याद करके रखिएगा। अब चैप्टर वाइज भी वीडियो आपको हम बना करके दे दिए हैं, तो वह वीडियो आप ज़रूर देख लीजिएगा अगर नहीं देखे हैं तो, है ना, इसी चैनल पे अपलोड है।
चलिए अगला प्रश्न है कि यदि x बराबर a और y बराबर b समीकरण x minus Y बराबर टू है तथा x plus Y बराबर अगर फोर हो तो a b का हल जो है आपको बताना है, यानी कि a b का वैल्यू आपको बताना है। तो ध्यान दीजिए, अगर आप x और y का वैल्यू निकाल देंगे तो a और b का वैल्यू निकल जाएगा कि नहीं निकल जाएगा, क्योंकि x का वैल्यू जो है जितना है वो a का वैल्यू हो जाएगा और b का जो वैल्यू है आपका क्या, y का जो वैल्यू है आपका b का वैल्यू हो जाएगा, ये तो आपस में बराबर है, है ना। चलिए तो x माइनस वाई बराबर दिया गया है दो और x plus Y बराबर दिया गया है क्या चीज़, फोर। अब देखिए यहाँ पे जब हम लोग देखते हैं कि एक संख्या माइनस और एक संख्या प्लस रहता है तो इसे क्या करते हैं हम लोग जोड़ते हैं, तो जोड़ेंगे तो x अलग एक्स एक्स कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। आइए आप देखिए एगो माइनस में एक्स है, वाई है, एगो प्लस में वाई है, तो ये तो कट जाएगा ना, तो यहाँ पे हो जाएगा अब क्या चीज़, अब चार और दो कितना हो गया छः, इसको जोड़ रहे हैं तो टू से अब कटाएंगे इसे कितना हो जाएगा तीन, यानी एक्स बराबर निकल गया तीन। तो x का जो वैल्यू हम लोग को तीन निकल गया, तो x माइनस वाई बराबर दो, ये पहला समीकरण है, इसमें x का वैल्यू निकल लीजिए, रख लीजिए, तो x बराबर जब तीन आ गया तो तीन माइनस वाई बराबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब यहाँ पे माइनस वाई बराबर इसे पक्षांतरित कर देते हैं तो दो माइनस तीन, अब माइनस वाई बराबर कितना हो गया, अब ती, माइनस तीन को घटाएंगे, जब इसको दो को घटाएंगे तो माइनस का वन होगा, तो यहाँ पे अब इधर भी माइनस है इधर भी माइनस है तो कट जाएगा, यानी कि वाई बराबर क्या हो जाएगा, वन आ गया। अब आपने यहाँ पे देखा कि x का वैल्यू तीन आया और y का वैल्यू आया वन आया, तो यहाँ पे पूछ रहा था a और b का वैल्यू, तो x बराबर a है तो यानी कि अब ये वैल्यू हो जाएगा a का, और y बराबर b है तो ये वैल्यू हो जाएगा आपका क्या चीज़, b का। तो यहाँ पे जो x का वैल्यू हो गया यानी कि a का वैल्यू तीन और b का वैल्यू एक, तो यहाँ पे तीन का मैं एक कहाँ पे दिया गया है, तो ऑप्शन आपका सी नंबर में दिया गया है, तो आपका सी नंबर आंसर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इस तरीके से एकदम बेहतर तरीके से समझते जाइए जिससे कि दिक्कत नहीं हो। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि समीकरण x square plus two x plus four बराबर जीरो के मूलों की प्रकृति क्या होगी। और देखिए द्विघात समीकरण के बारे में हमने आपको काफ़ी ज़्यादा पढ़ा दिया है, बता दिया है ना, तो उसका चैप्टर एक स्पेशल वाला देख लीजिएगा, है ना, केवल द्विघात समीकरण पे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ये दिक्कत करता है, कब प्राकृतिक जो होता है, कब मूल जो होता है, वास्तविक का समान समान कब होता है, ये इसमें हम वीडियो स्पेशल एक बना करके दे दिए हैं, तो देख लीजिएगा। लेकिन फिलहाल यहाँ पे देखिए, इसको बताने के लिए सबसे पहले d का वैल्यू निकालना होता है, तो d बराबर होता है बी स्क्वायर का माइनस फोर ए सी, ठीक है। अब देखिए बी स्क्वायर यानी कि दो का स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, माइनस फोर ए सी, तो फोर गुने एक गुने वन है और यहाँ पे चार है, तो यहाँ पे क्या हो गया, फोर गुने ए, ए का वैल्यू कितना है वन इंटू चार का, ये सी का वैल्यू कितना है चार, तो चार माइनस चार चौका सोलह। अब देखिए सोलह जो है अब माइनस में है और चार प्लस में है, यानी हो जाएगा माइनस बारह। तो डी का जो वैल्यू निकल के आएगा, डी का जो वैल्यू निकल के आएगा वह क्या निकल के आएगा, ये जो है आपको छोटा हो जाएगा, किससे हो जाएगा, जीरो से हो जाएगा। तो आप ये बताइए, आपको बताया है कि जब डी का मान जो होता है वह छोटा होता है जीरो से, तो उसका जो वैल्यू कितना होता है वह कितना होता है, वास्तविक और असमान होता है, जब छोटा होता है तब, यानी कि ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। बस इतना याद रखिए, अगर डी का वैल्यू निकालेंगे तो अगर वो माइनस में आ गया, यानी कि माइनस में आ जाएगा तभी तो जीरो से छोटा होगा, क्योंकि जीरो से छोटा कौन संख्या होता है, माइनस वाला संख्या होती है। तो माइनस में जब आ जाएगा तो समझिए कि उसका जो वास्तविक और जो उसका मूल होगा वह वास्तविक और असमान होगा, ठीक है, ध्यान में इस बात को याद करके रखिएगा। अगला देखिए, अगला जो प्रश्न है काफ़ी आसान प्रश्न है कि बिंदु चार कामा माइनस वन और दो कामा तीन के बीच की दूरी क्या होगी। अभी आपको बताएं दूरी सूत्र से निकाल लीजिए, या आप इसमें का पहला में से इसमें का पहला घाटा दे दीजिए और स्क्वायर कर दीजिए, तो दो में से यहाँ पे चार को घटाएंगे कितना हो जाएगा, दो में से जब चार को घटा देंगे, यहाँ पे दो में से चार को घटाएंगे क्या होगा, माइनस का दो होगा, और माइनस दो का स्क्वायर कीजिए कितना होगा, चार हो जाएगा। यहाँ पर रूट लिख करके लिख लीजिए चार, ठीक है, प्लस अब इसमें से इसको घटाइए, तो इसमें से जब इसको घटाइएगा तो ये क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, तो चार का स्क्वायर कीजिए कितना हो जाएगा, अब सोलह, तो चार और सोलह कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। अब बीस जब हो जाएगा तो बीस को क्या करना, आपको रूट से बाहर करना, क्योंकि रूट से बाहर करके यहाँ पे आंसर दिया गया है, तो रूट से जब बाहर कीजिएगा क्या हो जाएगा, यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा, है ना, कि टू रूट फाइव हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू रूट जो है वह फाइव हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। अगला प्रश्न देखिए काफ़ी आसान प्रश्न है कि one two one one two one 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 two one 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 two dot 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 है, ये कौन सी संख्या है। तो देखिए आपको कई बार बताएं कि जब किसी संख्या के ऊपर रेकरिंग आ जाता है, डॉट डॉट आ जाता है, तो ये सभी संख्याएं जो होती है या रूट आ जाता है, ये सभी संख्या अपरिमेय होती है, यानी कि आपका ऑप्शन जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। तो अब समझ में आ रहा है ना कि पढ़ाई एकदम गजब की हो रही है, शानदार हो रही है, अब आपको दिक्कत होने वाला नहीं है ना, मज़ा आ रहा है ना। तो केवल बस पाँच मॉडल सेट कम से कम कर लीजिए, और परीक्षा से पहले काफ़ी शानदार एक सीरीज चलाने वाले हैं, है ना, तो वो भी देख लीजिएगा। तो ये देखे रहिएगा तब आपको उसमें समझ में आएगा, एक बार रिवाइज आपका होगा ना। अभी ऐसा नहीं कि आप ये सोचिएगा कि हाँ हम तो उसी दिन देख लेंगे, तो एक दिन में कोई महान नहीं बनता है, है ना। काफ़ी कठिन परिश्रम करने के बाद से कोई महान बनता है, है ना। तो अभी का, काफ़ी कठिन परिश्रम कीजिए, बनाइए जाइए, है ना, बढ़िया से। चलिए अगला प्रश्न कह रहा है कि यदि त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक जो दिया गया है वह दो कमा चार, जीरो कमा छः तथा चार कमा माइनस वन हो तो त्रिभुज के केंद्र का निर्देशांक ज्ञात कीजिए। तो देखिए जब भी आपसे केंद्र का निर्देशांक पूछेगा तो आपको कुछ नहीं करना है, देखिए ध्यान से, सब में के पहला जोड़ करके तीन से भाग देना है। तो देखिए इसमें का पहला दो है, इसमें का पहला जीरो है और इसमें का पहला चार है। अब जोड़ करके तीन से भाग दीजिए तो दो और जीरो दो और चार कितना हो गया छः होगा, छः बट्टा तीन कितना हो गया दो, यानी कि एक संख्या निकल के आ गया दो। अब देखिए इसके बाद वाला संख्या सबको जोड़ करके तीन से भाग दीजिए। जब भी केंद्र का पूछेगा तब तो चार आ कामा चार आ प्लस छः आ यहाँ पे माइनस वन आ बटा तीन, तो चार आ छः दस आ दस में से एगो घट गया कितना हो गया नौ, तो नौ बटा कितना हो गया तीन, तो नौ बटा तीन यानी कि तीन, यानी कि एक निकल के आया था हम लोग का दो आ एक निकल के आया तीन, तो दो कमा तीन जो है आपका क्या हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। समझ में आ रहा है। चलिए अगला देखिए, अगला जो प्रश्न कह रहा है कि द्विघात बहुपद का व्यापक रूप क्या होता है। तो आपको कई बार बताए थे कि द्विघात बहुपद का जो व्यापक रूप होता है वह क्या होता है, A x square plus B x plus C के रूप का होता है, ठीक है। तो A x square plus B x plus C के रूप का कहाँ पे दिया गया, तो ऑप्शन ख नंबर में दिया गया यहाँ पे बी नंबर में। तो आपका ऑप्शन ख नंबर हो जाएगा या बी नंबर हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे A x square plus B x plus C हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए, काफ़ी शानदार प्रश्न है कि साइन चौवन डिग्री, ध्यान से समझिएगा, काफ़ी ये बच्चों को हटके लगता है, कहते हैं कि सर ये समझ में आता ही नहीं है त्रिकोणमिति वाला, है ना, काफ़ी आसान होता है। देखिए कह रहे हैं कि साइन चौवन डिग्री माइनस कॉस चौंतीस छत्तीस डिग्री का वैल्यू क्या होगा। तो देखिए इसको क्या किया जाता है कि किसी एक मान को चेंज कर लिया जाता है, यानी कि साइन जो चौवन डिग्री लिखा गया है इसे हम लोग लिख सकते हैं क्या इस प्रकार, साइन नब्बे माइनस छत्तीस, क्योंकि नब्बे में से छत्तीस को घटाएंगे तो चौवन आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, तो साइन चौवन तो हो गया। मतलब कि देखिए साइन चौवन के बदले हमने केवल इतना शब्द लिख लिया है, ठीक है। तो साइन नब्बे में से छत्तीस घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, चौवन हो जाएगा, यानी कि इतना लिख लिए। अब देखिए अब माइनस कॉस छत्तीस तो माइनस कॉस छत्तीस वैसे ही रख दीजिए, यानी वैसे ही आप लिख दीजिए। अब देखिए आप सभी जानते हैं कि साइन नाइन्टी माइनस थीटा किसके बराबर होता है, तो कॉस थीटा। तो यहाँ पे हो जाएगा कॉस और थीटा के बदला ये तो छत्तीस हो जाएगा यहाँ पे, है ना, तो यहाँ पे हो जाएगा छत्तीस, आ यहाँ पे एक था माइनस का कॉस छत्तीस। अब देखिए एगो है प्लस छत्तीस और एगो है माइनस छत्तीस, तो कट जाएगा, कट के क्या आएगा जीरो, तो जीरो जो आएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी नंबर हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा आपका सी नंबर आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा है कैसे बन रहा है। तो यहाँ पे अंक चेंज करके देगा तो बना लीजिएगा, एक मान को चेंज कर लीजिए, कोई भी मान चेंज कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि हम पहला वाला चेंज किए हैं तो आप दूसरा वाला नहीं चेंज कर सकते, कोई दिक्कत नहीं है, दूसरा वाला भी चेंज कीजिएगा तो उतना ही आंसर आएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला प्रश्न काफ़ी कठिन थोड़ी सी सवाल है, इसको सोच समझ करके बनाना होता है। प्रश्न कह रहा है कि एक अर्धवृत्त का परिमाप छत्तीस है तो इसकी त्रिज्या कितनी होती है। अर्धवृत्त का परिमाप छत्तीस सेंटीमीटर दिया गया तो इसकी त्रिज्या क्या होगी। वैसे अगर आप देखिए, अगर आपके परीक्षा में पूछेगा ना तो इसको अंक नहीं चेंज करेगा ये वाले प्रश्न को, आपको आंसर एकदम सात आएगा, ऑप्शन आपका बी नंबर होगा, लेकिन कैसे होगा उसे भी बना देते हैं। देखिए इसका फॉर्मूला होता है अर्धवृत्त का कि pi r plus two r, ठीक है। तो अर्धवृत्त का परिमाप छत्तीस दिया गया है तो अर्धवृत्त का परिमाप बराबर होता है pi r plus two r, pi r plus two r बराबर कितना दिया गया छत्तीस। अब देखिए यहाँ पे देखिए आर इसमें भी इसमें भी यानी कि कॉमन ले सकते हैं हम लोग, तो आर को यहाँ पे हम लोग कॉमन ले लीजिए। रुकिए यहाँ पे थोड़ा सा छोटा छोटा लिख दे, pi r plus two r बराबर छत्तीस। थोड़ी सी कठिनाई हो जाती है यहाँ पे बनाने के वक्त। अब देखिए क्योंकि हाथ से लिखना होता है। अगला देखिए आर जो है हम लोग कॉमन करेंगे, इसी तरह अगर सपोर्ट करते रहिएगा तो ज़रूर एक दिन हम लोग डिजिटल स्क्रीन बोर्ड पे आएंगे और अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। तो आर को कॉमन लेंगे तो क्या होगा, पाई, यहाँ पे क्योंकि आर को हमने बाहर कर लिया तो यहाँ से जब बाहर कर लेंगे तो पाई ही ना बचेगा, तो पाई अब प्लस यहाँ पे बचेगा टू, अब बराबर कितना हो जाएगा छत्तीस। अब देखिए यहाँ पे जो है अब पाई अब प्लस टू अब बराबर ये जो आर है, अब ये गुना में तो भाग में चेंज कर दीजिए अभी भी, है ना, छत्तीस बटा क्या हो जाएगा, यहाँ पे आर रख लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पाई का वैल्यू कितना होता है, बाईस बटे की सात होता है, अब प्लस टू दिया गया तो टू, अब बराबर कितना हो गया, छत्तीस बटे की आर हो गया। ध्यान से समझते जाइएगा। अब इसे भिन्न का जोड़ बना दीजिए, तो सात में सात और एक का लसा निकालेगा ना आप लोग, लघुत्तम समापवर्तक तभी तो बनाइएगा इसको जोड़। तो सात और एक का क्या होगा, सात होगा, तो सात जो सात कट जाएगा यानी बाईस, और सात वन है तो वन से आप कीजिएगा तो कितना होगा, सात, सात दूनी चौदह, यानी कि बाईस प्लस चौदह बटे सात, बाईस प्लस चौदह बटे सात, आप इसके बराबर कितना आया था, छत्तीस बटे की कितना आया था, आर आया था, ठीक है। अब देखिए बाईस अब प्लस चौदह कितना होता है, तो छत्तीस होता है, छत्तीस अब बटे सात अब बराबर छत्तीस बटे आर. अब देखिए यहाँ पे जो है अब या तो इसे तिर्यक गुणा कर सकते हैं, या तो आप जानते हैं कि बराबर के अगर इस साइड बराबर की इस साइड रहता है तो क्या हो जाता है, वो कट जाता है, तो यहाँ से भी कटा सकते हैं कि छत्तीस से छत्तीस कैंसिल हो गया, बच गया क्या चीज़, वन बटा सात बराबर वन बटा आर, तो वन बटा सात बराबर वन बटा आर बराबर क्या हो जाएगा, यानी कि आर बराबर सात हो गया, तो यही आपका सात जो है आंसर हो जाएगा। या आप इस तरह से मल्टीप्लाई करके भी आप निकाल सकते हैं कि छत्तीस में आर से गुणा किया छत्तीस आर, और फिर छत्तीस में ऐसे भी कर लीजिए, कहिए कि सर ऐसे आप कैसे बता दिए, तो छत्तीस आर बराबर छत्तीस गुणे सात हो गया। अब आर बराबर क्या होगा, छत्तीस गुणे सात, अब ये गुना में है तो भाग में चला जाएगा, नीचे हो जाएगा छत्तीस, और छत्तीस छत्तीस कड़े कितना बचा, सात बचा, बात वही है, तो सात यहाँ पे क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो ऑब्जेक्टिव है तो थोड़ी दिमाग लगाना होता है। तो देखिए ये क्वेश्चन का आंसर, आपको क्वेश्चन नहीं बदला जाएगा, हाँ ये कंफर्म है, आपका आंसर याद कर लीजिए, वैसे सात होगा कि याद मत कीजिए, कैसे बनता है उसे भी समझ लीजिए, ठीक है, हो सके कहीं ऐसा कभी चेंज कर दे तो फिर। अगला देखिए प्रश्न क्या करें कि समानांतर श्रेणी चौवन कमा इक्यावन कमा अड़तालीस कमा चौवन डॉट पैंतालीस डॉट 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 का दसवां पद क्या होगा। देखिए जब भी आपसे दसवां पद पूछा जाएगा ना तो कुछ भी नहीं करना, मतलब कोई भी पद पूछे तो आपको लिखना है ए आ प्लस, आ जो गो पद पूछेगा उनमें से एक को घटा के डी से गुणा कर देना है, यानी कि दस पूछ रहा है तो नौ आ गुणे डी। अब देखिए ए का वैल्यू कौन होता है, सबसे पहले वाला प्लस चौवन आ प्लस नौ आ गुणे डी, डी का वैल्यू क्या हो जाएगा यहाँ पे दूसरा में से पहला पद, तो दूसरा इक्यावन है, इक्यावन में से यहाँ पे चौवन को घटा दीजिएगा तो कितना बच जाएगा बाबू, बिल्कुल यहाँ पे जो है घटा दीजिए कितना बचेगा, तीन बचेगा, तो माइनस का तीन बचेगा। अब देखिए चौवन आ नौ त्रि सत्ताईस, यहाँ पे हो जाएगा सत्ताईस, माइनस का सत्ताईस, तो चौवन में से जब सत्ताईस को घटेगा तो कितना होगा, सत्ताईस ही नहीं आएगा, चौवन में सत्ताईस जाएगा तो कितना होगा सत्ताईस, यानी कि ऑप्शन आपका हो जाएगा ए नंबर आपका सत्ताईस हो जाएगा। समझ में आ रहा है कैसे बन रहा है, कुछ भी नहीं करना है, काफ़ी ईजी है, है ना। चलिए तो लाइक अभी तक भी नहीं किए है ना तो लाइक कर दीजिए, ये कंजूसी ना कीजिए, और सब्सक्राइब नहीं किए तो जरूर कर लीजिएगा। और हाँ अभी तक आप हमारा ऐप भी इंस्टॉल नहीं किए तो प्ले स्टोर पर जाकर के फटाफट से dls education या mantu sir सर्च करेंगे आपको ऐप मिल जाएगी, फटाफट से आप उनसे इंस्टॉल भी कर सकते हैं। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि बिंदु दो comma root three minus two किस पाद में स्थित है। अब देखिए यहाँ पे जो है एक संख्या प्लस में दिया गया है और दूसरा संख्या माइनस में दिया गया है, और आपको बताए थे कि इसमें जो होता है वो इसमें अंक पे निर्धारण नहीं किया जाता है, इसमें ये निर्धारित किया जाता है कि पहले प्लस है या माइनस है, माइनस है या प्लस है, दोनों प्लस में है या दोनों माइनस में, इस चीज़ को ध्यान में देने की ज़रूरत होती है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी नंबर की चतुर्थ पाद में ये स्थित है। किस पाद में है, ये चतुर्थ पाद में स्थित है, है ना। अगर पहले वाला प्लस और दूसरा वाला माइनस होगा तो, अगर पहले वाला माइनस रहता है दूसरा वाला प्लस रहता है तब वो किसमें हो जाता है, द्वितीय में हो जाता है। और दोनों प्लस रहता है तो प्रथम में होता है, और यहाँ पे अगर दोनों का दोनों माइनस में हो जाता है तब तृतीय होता है। ये सारी चीज़ आपको मैंने बता दिए हैं। अगला देखिए, प्रश्न कह रहा है कि किसी पूर्णांक m के लिए सम संख्या का रूप क्या होता है। तो आपको बहुत बार पता है कि किसी पूर्णांक m के लिए जो सम संख्या का वैल्यू होता है वो क्या होता है, तो होता है टू एम होता है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन आपका हो जाएगा सी नंबर उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, प्रश्न कह रहा है कि बिंदु चार कमा तीन किस पाद में है। अब देखिए यहाँ पे दोनों संख्या प्लस में आ गया, तो दोनों संख्या जब प्लस में आ जाएगा क्या हो जाएगा, उसको प्रथम पाद में हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन आपका ए नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि यदि किसी समानांतर श्रेणी का छठा और बारहवां पद तेरह और पच्चीस हो तो इसका पहला पद क्या होगा। अब देखिए ध्यान से, कह रहा है कि छठा और बारहवां पद, तो छठा पद का मतलब क्या आपको बताए कि ए प्लस फाइव इंटू डी लिखिए, बराबर कितना दिया गया है तेरह। और उसके बाद कह रहा है बारहवां पद यानी कि ए प्लस ग्यारह डी, क्योंकि बारह कर रहा था घटा करके डी से गुणा करके अभी आपको समझाए क्यों लिखा जाता है, बराबर इसको लिख दीजिए पच्चीस, ठीक है। अब देखिए यहाँ जो है दोनों संख्या यहाँ पे जो है बराबर में, तो इसको क्या कीजिए अब घटाइए। अब देखिए तो ये ए प्लस में है और ये माइनस में तो कट जाएगा। अब देखिए यहाँ पे जो है प्लस अब पाँच में हो गया और यहाँ पे माइनस ग्यारह में हो गया। अब यहाँ पे कीजिएगा तो कितना होगा, छः पाँच ग्यारह यानी कि माइनस सिक्स डी हो जाएगा बराबर। यहाँ पे कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का बारह हो जाएगा। अब देखिए माइनस से माइनस कट गया, छः दूनी बारह, यानी कि डी का वैल्यू निकल गया कितना, दो। तो जब डी का वैल्यू दो निकल गया तो हम लोग का पहला समीकरण क्या निकला था हम लोग, ए प्लस फाइव डी बराबर तेरह, है ना। तो ए अब प्लस फाइव और डी के बदले दो बराबर कितना, तेरह। तो ए प्लस यहाँ पे दस अब बराबर तेरह, तो ए बराबर कितना हो जाएगा, इसको भेज दीजिए इधर इस साइड, तो तेरह माइनस का दस, तो तेरह माइनस के दस यानी कितना हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा तीन, ठीक है। तो तीन हो जाएगा, तो तीन इसका आंसर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए तीन की जगह एक डबल एक जीरो टाइप हो गया यहाँ पे, है ना जी। यहाँ पे इसका तीन आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी नंबर इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि बिंदु माइनस पाँच कमा सात और माइनस वन कमा तीन के बीच की दूरी क्या होगी। तो यहाँ पे भी वही आपको करना है, क्या करना है, यहाँ पे क्वेश्चन तो सेम हो गया ना जी, ये सेम हो गया है ना, तो इसका क्या होगा, यहाँ पे ऑप्शन सी नंबर होगा, क्योंकि इसके पहले वाला क्वेश्चन में यही क्वेश्चन बताए थे, है ना।
देखिए माइनस वन का आपको बताए थे माइनस वन में से माइनस फाइव को घटाइए तो चार हो जाएगा, चार का स्क्वायर सोलह, और उसके बाद से तीन में से सात को घटाइए तो हो जाएगा कितना आपका चार, माइनस का चार माइनस चार का स्क्वायर कीजिए कितना हो जाएगा सोलह, तो सोलह सोलह बत्तीस, अब बत्तीस को बाहर कीजिए कितना हो जाएगा फोर रूट टू हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि कोसेक पैंतालीस डिग्री का जो वैल्यू होता है वो कोसेक पैंतालीस का जो वैल्यू होता है वो कोसेक पैंतालीस का वैल्यू कितना होता है। यहाँ पे देखिए ऑप्शन क्या रहा है, ऑप्शन आपको यहाँ पे कोसेक पैंतालीस का वैल्यू, तो कोसेक पैंतालीस का वैल्यू कितना होता है दो हो, रूट दो होता है, यानी कि ऑप्शन जो हो जाएगा वह क्या हो जाएगा ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है, काफी शानदार प्रश्न है कि ए वन बटे ए टू बराबर नहीं हो बी वन बटे बी टू स्थिति रैखिक समीकरण युग्म कब होंगी। तो देखिए ये ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू, यानी कि क्या है ये आपका अद्वितीय हल है। और जब अद्वितीय होता है तो क्या होता है फटाफट बताइए, जब अद्वितीय होता है तो वह संगत होता है, यानी कि ऑप्शन जो हो जाएगा आपका ए नंबर आपका क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगले नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि हम सभी का अगला नंबर जो प्रश्न है वह प्रश्न हम सभी का क्या कह रहा है। तो अगला नंबर प्रश्न काफी आसान प्रश्न है कि त्रिघात बहुपद का सबसे व्यापक रूप क्या होता है। तो त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप क्या होता है, A x cube plus B x square plus C x plus का डी होता है। तो A x cube plus B x square plus C x plus D कहाँ पे दिया गया है, तो ऑप्शन सी नंबर में दिया गया है, यानी कि ऑप्शन सी नंबर क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा, है ना। पता है आप सभी को प्रश्न का उत्तर, तो बताते जाइए फटाफट से, फटाफट से बताते जाइए। चलिए अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि यदि अल्फा कमा बीटा द्विघात बहुपद एफ इंटू एक्स बराबर x square minus five x plus seven के मूल अगर वन बट्टे अल्फा प्लस वन मूल हो तो वन बट्टे अल्फा प्लस वन बट्टे बीटा का वैल्यू ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे भी ट्रिक आपको लगा देना है, वन बट्टे अल्फा प्लस वन बट्टे बीटा का वैल्यू, तो यानी कि बट्टा लगाना है, बीच वाला मान लिख लेना है, क्या है माइनस का फाइव है। अब और उसके बाद से नीचे लिख लेना है जो मान है आपको क्या चाहिए सी वाला मान लिख लेना है। और उसके बाद से देखना है यहाँ पे माइनस वाला है तो माइनस वाला है तो प्लस कर देना है, प्लस वाला होता तो माइनस कर देते तो पाँच बटा सात हो जाएगा, यानी कि पाँच बटा सात कहाँ पे दिया गया है तो आपका ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि द्विघात बहुपद two x square plus x minus six के शून्य के क्या होंगे। अब देखिए शून्य के ज्ञात करने के लिए आप कैसे ज्ञात करते हैं, यहाँ से ध्यान से देखिए, यहाँ पे क्या करेंगे आप two x square plus x minus six बराबर इसको कर लेंगे जीरो। अब देखिए इन दोनों संख्याओं को जो गुणा किया जाता है तो दो में सिक्स से गुणा कीजिएगा कितना हो जाएगा माइनस का बारह हो जाएगा, ये होगा ना माइनस का बारह। अब माइनस को बारह को तोड़ करके आपको क्या लाना होता है, आपको लाना होता है, कितना लाना होता है जी बिल्कुल, तो आपको x के बराबर लाना होता है, यानी कि आपको यहाँ पे बीच वाले के बराबर। तो यहाँ पे देखिए टू एक्स स्क्वायर आप प्लस यहाँ पे थ्री एक्स और माइनस का यहाँ पे कर, यहाँ पे फोर एक्स कीजिए जी, फोर एक्स और यहाँ पे माइनस कीजिए थ्री एक्स और माइनस का सिक्स बराबर कर लीजिए जीरो। अब देखिए चार एक्स में से तीन एक्स घटेगा तो एक्स बच जाएगा, चार में तीन से गुणा कीजिएगा तो माइनस बारह हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे जो है अब चार को हो गया तो एक कॉमन ले लीजिए, तो यहाँ पे जो है वह टू एक्स कॉमन लीजिए, तो टू एक्स जब कॉमन लेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा एक्स और प्लस यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे दो बचेगा और माइनस, यहाँ पे ध्यान से देखिए अब यहाँ पे आपको क्या कॉमन लेनी है, तो यहाँ पे आपको जो है आपको तीन कॉमन लेनी है, तो यहाँ पे बचेगा एक्स और यहाँ पे बचेगा क्या चाहिए माइनस का टू। अब देखिए एक बचा क्या चीज़ टू एक्स माइनस थ्री और एक बचा क्या चीज़ एक्स प्लस टू, तो टू एक्स माइनस थ्री और एक्स माइनस टू आपको दो हो गया। यहाँ से ध्यान से देखिए यहाँ पे लग रहा है हम लोग थोड़ा सा गलती किए हैं, क्योंकि यहाँ पे जो प्लस में आ रहा है और यहाँ पे माइनस में आ रहा है, ऐसा नहीं होनी चाहिए। ऐसा देखिए यहाँ पे गड़बड़ किए हैं, यहाँ पे देखिए माइनस थ्री में यहाँ पे टू से गुणा करेंगे तब तो माइनस छः होगा ना, यहाँ पे माइनस कर देंगे तो माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे एक्स प्लस टू होगा। इस चीज़ को ध्यान से देखिए, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी। तो यहाँ पे टू एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस टू, तो टू एक्स माइनस थ्री और एक हो गया एक्स प्लस कितना टू बराबर हो गया जीरो। तो एक वैल्यू अगर हम रखते हैं टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, तो टू एक्स माइनस थ्री बराबर कितना हो जाएगा जीरो, तो टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा थ्री, यानी एक्स बराबर क्या हो जाएगा तीन बट्टे दो, तो एक हो जाएगा तीन बट्टे दो, ठीक है। अब एक्स प्लस टू बराबर दो, एक्स प्लस टू बराबर जीरो, तो एक्स का वैल्यू क्या निकल जाएगा माइनस का टू, यानी कि हो जाएगा ये कमा माइनस का टू। अब ये देखिए कहाँ पे ऑप्शन दिया गया तीन कमा दो और माइनस का दो, तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन जो है इसमें का ना आपका ऑप्शन ए नंबर गलती है आपका, यहाँ पे जो इसमें माइनस नहीं होगा, ये माइनस दो में माइनस होगा, है ना। तो ये मिस्टेक हो गया है टाइप करते हुए, है ना, ये माइनस प्लस इधर उधर हो गया, यहाँ पे आंसर होगा तीन कमा तीन बटे दो कमा माइनस का दो, ठीक है, ये याद करके रखिएगा। अगला देखिए, अगला जो प्रश्न है वो भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है, बस वहाँ पे भी, यहाँ पे भी आपको ट्रिक लगा देनी है, क्योंकि प्रश्न कह रहा है कि यदि अल्फा तथा बीटा द्विघात बहुपद एफ एक्स बराबर इतना दिया गया हो तो मूल हो तो वन बटा अल्फा प्लस वन बटे बीटा का वैल्यू निकालना है। तो यहाँ पे क्या कीजिए, आपको आसानी से बता देना है, वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा का वैल्यू निकालना है। तो यहाँ पे एक बटा लगाइए, बीच वाला मान लिख दीजिए तो हो जाएगा दो, और फिर सबसे लास्ट वाला मान तो तीन, यहाँ पे माइनस नहीं है तो माइनस लगा दीजिए तो होगा माइनस दो बट्टे तीन, तो माइनस दो बट्टे तीन कहाँ पे दिया गया, ऑप्शन आपका बी नंबर में दिया गया है, तो आपका ऑप्शन बी नंबर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला जो प्रश्न है वह काफ़ी कमाल का प्रश्न है और प्रश्न कह रहा है कि दो रैखिक समीकरणों के आलेख प्रतिच्छेदी रेखा है, तब रैखिक समीकरण युग्मों का जो होगा वह हल क्या होगा। तो देखिए जब दो रैखिक समीकरणों का योग जो है वह प्रतिच्छेदी रेखा होता है, तो जब भी प्रतिच्छेदी रेखा होता है तो क्या होता है आप सभी को पता है, फटाफट बताइए। तो इसका बिल्कुल जो सही उत्तर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, एक हल होता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका बी नंबर हो जाएगा, यानी कि अद्वितीय हल, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा बी नंबर।
अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में जो कौन है वह परिमेय संख्या, इसमें से कौन परिमेय संख्या? तो देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन बी नंबर दिया गया है दो रूट दो बटे रूट दो, देखिए रूट दो से रूट दो कट जाएगा, बचा क्या चीज़ दो, तो दो बटे आप वन लिख सकते हैं। ये आपका क्या है परिमेय संख्या के रूप में आ गया, तो ये परिमेय संख्या के रूप में आ गया, यानी कि ऑप्शन आपका बी नंबर से हो गया। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा भी गया था, है ना। तो फटाफट से लाइक कीजिए, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो जल्दी से, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए, जिससे कि आगे से वीडियो मिले। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि दो क्रमिक सम संख्याओं का एचसीएफ जो होता है वह क्या होता है। दो क्रमिक सम संख्या, तो दो क्रमिक सम संख्या का एचसीएफ क्या होता है, अभी आपको बताए थे कि दो होता है, है ना, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका बी नंबर हो जाएगा। कैसे होता है अभी आपको हमने बताया था। चलिए अगला प्रश्न देखिए कह रहा है कि किसी धनात्मक पूर्णांक ए और बी, ए बी का मसा गुणे ए बी का लसा जो होता है वह क्या होता है। तो आप सभी को पता है कि इसका ए गुणे बी होता है, यानी कि ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा। कैसे हो जाएगा ये भी समझ लीजिए, देखिए ध्यान से। यहाँ पे ए को आप क्या लिख सकते हैं, आपका ए का गुणनखंड कीजिएगा तो वन कामा ए लिख सकते हैं, बी को क्या लिख सकते हैं, वन कामा बी लिख सकते हैं। तो एच सी एफ कौन होता है, जो मिलता है, तो मिल कौन रहा है एक, तो हो जाएगा एच सी एफ बराबर एक। एल सी एम क्या होता है, जो मिलता है वो भी, जो नहीं मिलता है सबको गुणा कर दीजिए। तो यहाँ पे ए गुने बी, तो ये हो जाएगा ए गुने बी, तो ए गुने बी आपको हो जाएगा, चाहे ए बी हो जाएगा, बात वही है। अब कह रहा है कि लसा और मसा दोनों का गुणा कर दीजिए, तो मसा आपका आया था एक और लसा आया था ए गुने बी, तो आप गुणा कीजिएगा क्या हो जाएगा, वन में ए गुने बी से गुणा कीजिएगा तो ए गुने बी ही आएगा, यानी कि ए गुने बी जो हो जाएगा आप क्या हो जाएगा, सी नंबर आ जाएगा। कैसे आपको आ रहा है ये सारी चीज़ें आप समझते जाइए, जिससे कि दिक्कत आपको ना हो। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन काफ़ी शानदार प्रश्न है कि दो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम में दो धनात्मक पूर्णांकों को निम्न में से किसे परिकलित करने की तकनीकी है, तो उसे मसा निकाला जाता है यूक्लिड विभाजन से। ये आपको पता है, काफ़ी आसान क्वेश्चन है, तो आपका बी नंबर आंसर हो जाएगा। अगला देखिए काफ़ी शानदार क्वेश्चन है कि पाई क्या है। तो पाई आप सभी जानते हैं कि पाई क्या है, यह एक प्रकार की अपरिमेय संख्या है, यानी कि आपका क्या हो जाएगा, पी नंबर बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला जो प्रश्न है वह कह रहा है कि दो रैखिक समीकरणों के आलेख अगर समानांतर रेखा होती है तब रैखिक समीकरण का युग्म जो होता है वो क्या होता है। जब भी समानांतर होगा तो इसका मतलब हो गया कि उसका अनेक हल होगा, है ना। तो अनेक हल कहाँ पे दिया गया, आपका ऑप्शन डी दिया गया, अनगिनत हल, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि यदि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर नहीं हो सी वन बटे सी टू, तो समीकरण निकाय A one X plus B one Y plus C one बराबर जीरो और A two X plus B two Y बराबर प्लस सी टू बराबर प्लस सी टू का जो मान होगा वह क्या होगा, आपको ये बताना है। यानी कि यहाँ पे कोई हल नहीं होगा, द्वितीय हल होगा, अनेक हल होगा या दो हल, या दो हल होगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ए वन बटे ए टू तो बराबर है, लेकिन यहाँ पे सी वन बटे सी टू नहीं है, यानी कि यहाँ पे क्या होगा, कोई भी हल नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन आपका ए नंबर हो जाएगा।
अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि ए का मान जिसके लिए समीकरण निकाल A x plus ten y बराबर जीरो और two x plus five y plus zero का शून्यतर हल होगा। यहाँ पे आपको ए का वैल्यू निकालना है, तो ए का वैल्यू निकालने के लिए यहाँ पे देखिए क्या किया जाता है, यहाँ पे ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू से निकाला जाता है। तो यानी कि ए वन का वैल्यू है ए, ए बटे हो जाएगा कितना दो, है ना, ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू, तो बी वन का वैल्यू है दस, आप बी टू का वैल्यू कितना है पाँच। अब देखिए तिर्यक गुणा कीजिए तो यहाँ पे क्या होता है जाएगा पाँच ए आप बराबर हो जाएगा कितना, दो में दस से गुणा कीजिएगा तो हो जाएगा बीस, तो हो जाएगा पाँच चौके बीस, यानी कि ए बराबर कितना आ गया चार आ गया। तो ए बराबर चार जो है आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। समझ में आ रहा है। चलिए अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि द्विघात समीकरण x square plus x minus one बराबर जीरो की मूलों की जो प्रकृति होगी वो क्या होगी। अब यहाँ पे देखिए मूल की प्रकृति ज्ञात करने के लिए बताया था आपको डी निकालिए सबसे पहले, तो बी स्क्वायर यानी कि एक का स्क्वायर हो जाएगा एक और माइनस फोर गुणे ए गुणे सी, तो एक का वैल्यू आपका वन है इंटू सी का वैल्यू माइनस का वन है। तो यहाँ पे देखिए डी बराबर क्या हो जाएगा वन और माइनस चार और फिर यहाँ पे वन है और फिर यहाँ पे माइनस का वन है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। अब यहाँ पे हो जाएगा क्या चीज़ चार, तो डी बराबर क्या हो गया आपको यहाँ पे हो गया फाइव, यानी कि जो डी का वैल्यू है, डी का जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगा आपको बड़ा है किससे, जीरो से। तो जब भी डी का वैल्यू जो होगा वो बड़ा होगा जीरो से तो क्या हो जाएगा वास्तविक और समान होगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। बिल्कुल क्या हो जाएगा ऑप्शन आपका बी नंबर हो जाएगा। तो ये चीज़ आप समझते जाइए। चलिए अगला प्रश्न देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित निम्नलिखित में कौन जो है द्विघात समीकरण नहीं है। इसमें से जो कौन है वो आपका एक द्विघात समीकरण है ही नहीं। तो द्विघात समीकरण नहीं है इसका मतलब हो गया कि वो A x square plus b x plus c के रूप का नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए जो ऑप्शन सी नंबर में दिया गया है ये आपका द्विघात समीकरण नहीं है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा सी नंबर, क्योंकि यहाँ पे एक्स स्क्वायर से और जो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है जब इसे सॉल्व करेंगे एक्स एक्स प्लस थ्री बटा एक्स जो है इसे सॉल्व करेंगे क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस तीन बटे एक्स हो जाएगा, हो जाएगा ना, और यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर है तो ये तो खत्म हो जाएगा फिर से, क्योंकि बराबर के उस साइड है, बराबर के इस साइड आएंगे तो अब वो, वो तो खत्म होना ही है, तो ये नहीं हो पाएगी, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सी नंबर हो जाएगा। चलिए अगला देखिए इक्यावन नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि दो या दो या दो से अधिक अभाज्य संख्या को जो मसा होगा वो क्या होगा। तो अभी आपको बताया दो या दो से अभाज्य संख्या का मसा, यहाँ पे सम संख्या नहीं क्या पूछा जा रहा है, यहाँ पे अभाज्य संख्या पूछा जा रहा है। तो अभाज्य संख्या कौन कौन हो सकता है, आप कह सकते हैं सर तीन हो सकता है, पाँच हो सकता है, है ना, या दो हो सकता है, तीन हो सकता है। तो ध्यान से देखिए तीन और पाँच को कीजिएगा कितना होगा, तीन से वन बार में जाएगा तो तीन, अब बटे यहाँ पे दो, और फिर दो को कीजिएगा तो तीन, और फिर यहाँ पे कीजिएगा दो, एक बार में जाएगा तो वन, यहाँ पे हो जाएगा किसी दो, तो वन से भाग दीजिएगा दो से कितना हो जाएगा दो, दो बार में जाएगा तो दो कट जाएगा तो यहाँ बच जाएगा क्या चीज़ वन, यानी कि ये क्या होता है आपका एक होता है दो या दो से अधिक अभाज्य संख्या का मसा, यानी कि ऑप्शन जो दिया गया है ए नंबर आपका बिल्कुल करेक्ट उत्तर है।
अगला देखिए, अगला जो प्रश्न है वो देखिए काफ़ी शानदार प्रश्न है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है? परिमेय संख्याओं के बीच अनंत परिमेय संख्या हो तो सकती है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न काफ़ी शानदार प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन जो है अभाज्य संख्या है। इसमें से अभाज्य संख्या कौन है? तो अभाज्य संख्या के बारे में अभी हमने आपको बताया था कि जिसका केवल दो गुणखंड निकले, उससे ज़्यादा गुणखंड ना निकले। तो यहाँ पे देखिए ग्यारह जो दिया गया है, ग्यारह किससे किसे कर सकते हैं कि वन से ग्यारह से, इससे इसके बाद कोई दूसरा संख्या से नहीं कर सकता है, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो हो जाएगा वो सी नंबर आपका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। तो दिमाग में सारी चीज़ों को आपको बैठाते जाना है, कितनी बढ़िया से बता रहे हैं, एकदम आराम आराम से बता रहे हैं, दिक्कत नहीं होगा। काफ़ी ज़्यादा आप परेशान हैं कि सर गणित नहीं बनेगा, ऐसा हो नहीं सकता है कि गणित आपसे ना बने, है ना। बस आप पूरे पार्ट देखते रहिए, बढ़िया से तैयारी करते रहिए, कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। और आप क्वेश्चन अगर पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स बस आपके लिए बना हुआ रहता है, आप कमेंट कर दीजिए, फटाफट से कमेंट करते रहिए। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि दो संख्याओं का मस पच्चीस और लस पचास हो तो संख्याओं का गुणनफल क्या होगा? तो दोनों का आप जो गुणा कर दीजिए, यानी कि पच्चीस में आप तीस पचास से गुणा कर दीजिए, तो पच्चीस में जब पाँच से गुणा कीजिएगा तो कितना होगा, बारह सौ पचास हो जाएगा, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी नंबर जो होगा वह करेक्ट उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला नंबर प्रश्न देखिए, काफ़ी कमाल का प्रश्न है, पैंता पचपन नंबर प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन जो है अभाज्य संख्या, इसमें से अभाज्य संख्या कौन है? तो अभी आपको हमने बताया अभाज्य संख्या कौन है इसमें से बताइए। यहाँ पे ऑप्शन आपको चेंज करके पूछा गया, तो यहाँ पे जो तेईस दिया गया ना वो आपकी एक अभाज्य संख्या, क्यों? क्योंकि जो तेईस का गुणखंड कीजिएगा तो तेईस का गुणखंड केवल एक निकलेगा, ठीक है, और उसके बाद से तेईस ही निकलेगा, इसके बाद कोई संख्या नहीं निकल सकती है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में कौन जो है अपरिमेय संख्या नहीं, अपरिमेय नहीं है इसका मतलब कि परिमेय होना चाहिए। तो परिमेय देखिए यहाँ पे कौन है, देखिए ऑप्शन सी नंबर में, क्यों? क्योंकि रूट नाइन है, रूट नाइन को बाहर कीजिएगा हो जाएगा नाइन और रूट सिक्सटीन है यानी कि सोलह है, सोलह को बाहर कीजिएगा हो जाएगा कितना, चार। तो ये तो आपको परिमेय संख्या के रूप में आ गया ना, चार में तीन से गुणा कीजिएगा हो जाएगा बारह, तो बारह बट्टे वन लिख सकते हैं। चलिए तो यही आपका आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला जो हम सभी का प्रश्न कह रहा है ये थोड़ा सा बड़ा हो गया है, ये क्वेश्चन कह रहा है कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम द्वारा धनात्मक पूर्णांकों के निम्न में से किसे प्रकटित करने की तकनीकी है, तो मसा को, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला जो प्रश्न है वह प्रश्न हम सभी क्या कह रहा है कि निम्न में कौन सी संख्या जो है परिमेय संख्या, इसमें से कौन जो है परिमेय संख्या है। तो देखिए यहाँ पे जो दिया गया है दो रूट दो, यहाँ पे इस तरह का सिंबल दिया गया यानी कि बट्टा का सिंबल रूट दो, अभी आपको बताया तो रूट दो से रूट दो कट जाएगा, यानी कि दो बट्टा वन लिख सकते हैं आप इसे। चलिए तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न काफी कमाल का प्रश्न है कि चौदह सौ में दो की अधिकतम घात कितनी है। कहने का मतलब हो गया कि जो चौदह सौ है उसको जब आप गुणखंड कीजिएगा तो दो कितना बार आ जाएगा। तो देखिए ध्यान से यहाँ पे हम लोग यहाँ पे चौदह सौ लिख लेते हैं और यहाँ पे देखिए दो से इसको भाग देते हैं तो कितना हो जाएगा सात सौ, फिर दो से भाग दीजिए कितना हो जाएगा तीन सौ पचास हो जाएगा।
अब यहाँ दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ पचहत्तर हो जाएगा। अब देखिए ये दो से तो अब कटेगा नहीं, अब कोई भी संख्या जो इसमें आएगी तो दो से नहीं कटेगा, यानी कि दो का अधिकतम घात कितना होगा, तीन बार होगा, यानी कि यहाँ पे तीन हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। अगला नंबर प्रश्न देखिए, काफी कमाल का प्रश्न है कि इनमें से कौन जो है अपरिमेय संख्या है। अपरिमेय संख्या आपको पहचाना है तो ध्यान से देखिए, यहाँ पे जो दिया गया है आपको रूट बीस दिया गया है, यह आपकी एक अपरिमेय संख्या है क्योंकि ये रूट बीस को आप आसानी से बाहर नहीं कर सकते हैं, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर सही हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि 25 और 50 के एलसीएम और एलसीएम के गुणनफल निम्न में से क्या होगा, तो 1225 होगा, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा क्या चीज़, बी नंबर, क्योंकि दोनों संख्या को गुणा कर दीजिए 50 में और 25 में। चलिए अगला प्रश्न देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन जो है वह परिमेय संख्या है, इसमें से कौन परिमेय संख्या है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन देखिए, दो ऑप्शन यहाँ पे है और दो ऑप्शन यहाँ पे है। तो अब देखिए दो माइनस का दो दिया गया, तो दो माइनस दो यानी कि हो जाएगा जीरो, तो जीरो क्या है, एक आपकी परिमेय संख्या है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा क्या चीज़, सी नंबर। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि छः बट्टे पंद्रह का दशमलव प्रसार क्या होगा, छः बट्टे पंद्रह, तो छः बट्टे पंद्रह जो दिया गया इसका दशमलव प्रसार क्या होगा, इसमें ध्यान से देखिएगा तो इसमें आप जब पंद्रह का गुणखंड कीजिएगा, पंद्रह का तो कितना हो जाएगा, तीन से कटेगा पाँच और पाँच से कटेगा तो हो जाएगा वन। यहाँ पे देखिए तीन आ जा रहा है, पाँच तो आ रहा है लेकिन तीन आ जा रहा है, तो केवल पाँच और दो आना चाहिए या दो या पाँच आना चाहिए, इसके अलावा दूसरा कोई संख्या नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पे तीन आ जा रहा है, यानी कि क्या हो जाएगा, यह अशांत हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि महत्तम समापवर्तक ए कमा बी गुने लघुत्तम समापवर्तक ए बी का, का ए बी बराबर कितना होगा, तो ये होता है क्या चीज़, ए गुने बी, अच्छा है कह सकते हैं आप ए बी। अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन जो है आपको दिया गया है, आपको ए बी दिया गया है, तो आपका ए बी जो होगा क्या हो जाएगा, सी नंबर सही उत्तर हो जाएगा। कैसे हो जाएगा अभी आपको हमने बताया था। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि 625 के अभाज्य गुणखंडों में 5 की घात क्या होगी। बस यहाँ पे भी आपको वही करनी है, यहाँ पे 600 जो 25 दिया गया है इसको भी भाग दीजिए या कटाइए आप लोग गुणखंड निकलिए, तो 5 की जगह कितना हो जाएगा, 125 हो जाएगा। अब 125 को कीजिए कितना हो जाएगा, 25 आएगा। आप 25 को कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा। आप 5 से कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, फिर 1 आ जाएगा, कितना आ गया आप, ये आपका 4 आ गया है। तो 5 का घात कितना आ जाएगा, 4 हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा आपका डी नंबर। समझ में आ रहा है। चलिए अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किए कर दीजिए, और दोस्तों में शेयर नहीं किए तो फटाफट कर दीजिएगा। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्या होती है, तो दो परिमेय संख्या के बीच अनंत परिमेय संख्या होती है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर। अगला देखिए, अगला जो प्रश्न कह रहा है कि क्या पर एक परिमेय और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल अपरिमेय संख्या होता है। क्वेश्चन कह रहा है देखिए ध्यान से कि क्या एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल अपरिमेय होता है, बिल्कुल होता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, हाँ होता है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। क्योंकि देखिए यहाँ पे मान लीजिए कि कोई परिमेय संख्या आपका तीन है और गुणा कर रहा है कि अपरिमेय संख्या, तो मान लीजिए रूट दो है, तो गुणा कीजिएगा कितना हो जाएगा, तीन रूट दो हो जाएगा, तो तीन रूट दो क्या होगा, ये आपका एक अपरिमेय संख्या ना होगा, तो ये नहीं कह रहा है कि गुणनफल अपरिमेय होता है, बिल्कुल होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। अगला देखिए, प्रश्न क्या है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी परिमेय संख्या परिमेय संख्या हो सकती है? तो दो परिमेय संख्या के बीच अनंत परिमेय संख्या हो सकती है, अनंत अपरिमेय संख्या होती है दो परिमेय संख्याओं के बीच। तो ये सब में क्या होता है? अनंत होता है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर। इसे एकदम दिमाग में बैठाते जाइए, आपकी परीक्षा में एकदम डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है केवल अंक देखिए चेंज किया जा सकता है ना, लेकिन पैटर्न पूरा वही है। बाई चांस किसी प्रश्न में आपको अंक चेंज किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है? तो इसमें देखिए अपरिमेय संख्या कौन है? तो देखिए रूट फाइव जो दिया गया है ना वो आपकी एक अपरिमेय संख्या है, यानी कि ऑप्शन ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न हम सभी का देखिए काफ़ी शानदार प्रश्न है, है ना। कह रहा है कि एक वृत्ताकार पथ पर तीन धावक एक ही स्थान से दौड़ना प्रारंभ करते हैं, तो एक चक्कर लगाने के बाद क्रमशः एक तीन पाँच घंटे समय के बाद मिलते हैं, तो तीनों को प्रस्थान बिंदु पर पुनः मिलने से लगा समय जो होगा वह क्या होगा, यानी कि एक साथ वह कब मिलेंगे, है ना। आपको इसको बताना है, मतलब तीनों जो है अभी एक साथ दौड़ रहे हैं, तो इसको करने के लिए क्या कहते हैं, इसका एलसीएम निकाल दिया ना, आ, देना होता है। तो एलसीएम यानी कि लघुत्तम समापवर्तक निकाल दीजिए, तो वन कमा तीन कमा पाँच का एलसीएम निकालिए क्या होगा, अब इस किसी संख्या से नहीं कटेगा तो आप सबको गुणा कर दीजिए, यानी वन कमा तीन कमा पाँच से कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। तो पंद्रह आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, यानी कि पंद्रह घंटे बाद वो मिल जाएंगे। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि रूट टू क्या है, तो रूट टू आप सभी को पता है कि वह एक प्रकार की अपरिमेय संख्या है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, वैसे ही क्वेश्चन है, रूट थ्री क्या है, तो रूट थ्री भी आपका एक अपरिमेय संख्या है। चलिए तो ये भी हो जाएगा आपका ऑप्शन सी नंबर। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहे हैं कि root three, root three, three root three कितना है, तो ये भी अपरिमेय संख्या है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन है पचहत्तर नंबर की one two one one two one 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 two one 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 two dot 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 क्या है, तो ये भी आपकी एक अपरिमेय संख्या क्यों है, अभी आपको हमने बताया कि जिस पे डॉट डॉट आता है वगैरह, तो ये सभी क्या होती है, आपको एक अपरिमेय संख्या ही होती है। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि एक घात वाला बहुपद क्या कहलाता है, तो आप सभी को पता है, हमने आपको कई बार बताया है कि एक घात वाला बहुपद जो होता है वह रैखिक बहुपद होता है, यानी कि हो जाएगा ऑप्शन क्या चीज़, क नंबर। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि दो घात वाला बहुपद क्या होता है, तो द्विघात बहुपद होता है, यानी कि आपको क्या हो जाएगा, ऑप्शन ख नंबर हो जाएगा। और आपको बता दें कि इस मॉडल सेट में आपको चैप्टर वाइज भी क्वेश्चन रखे हुए हैं, जिससे कि आपको दिक्कत ना हो। चलिए, और यही मॉडल पेपर जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मॉडल पेपर है। अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि तीन घात वाला बहुपद कहलाता है, तो तीन घात वाला बहुपद क्या कहलाता है, तो त्रिघात बहुपद कहलाता है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा क्या चीज़, ग नंबर हो जाता है त्रिघात बहुपद। बस ये मॉडल पेपर अगर आप देख लेते हैं ना तो समझ जाइए, एक हम आप, मैं आपसे एक बार और कहना चाहूँगा कि इस मॉडल पेपर को आप परीक्षा देने से पहले एक बार और ज़रूर देख लीजिएगा, है ना, परीक्षा से पहले एक बार और ज़रूर देख लीजिएगा, जिससे काफ़ी ज़्यादा आपको फायदा होगा। डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे, मैं गारंटी से कह सकता हूँ। आप ये लिख करके रख लो कहीं कि मैं कह रहा हूँ ना कि इस मॉडल पेपर से आपको क्वेश्चन पूछा ही जाएगा, तो ज़रूर पूछा जाएगा। बस आप इस मॉडल पेपर के बारे में एक बार और देख लीजिएगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ इस चीज़ को ज़रूर देखिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये मॉडल पेपर है आपका, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, हालांकि दो चार क्वेश्चन इसमें जो है डबल टाइप हो गया है, ये हम मानते हैं, है ना, क्योंकि देखिए सौ क्वेश्चन टाइप करना होता है, टाइप करके उसे बहुत बढ़िया से बनाना होता है, तो दो चार क्वेश्चन इधर इधर उधर हो जाता है, डबल हो जाता है, उसका बात कोई नहीं है।
अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है एक घातीय या रैखिक बहुपद का व्यापक रूप क्या होता है? तो एक घातीय या रैखिक बहुपद का जो व्यापक रूप होता है वह ए एक्स प्लस बी होता है, यानी कि जो ऑप्शन दिया गया है वह क नंबर हो जाएगा, है ना, या ए नंबर। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि द्विघात बहुपद का व्यापक रूप क्या होता है? तो A x square plus B x plus C के रूप के होता है। अब देखिए ये आ रहा है जितना भी चैप्टर वाइज आ रहा है, यहाँ पे क्या हो जाएगा ऑप्शन आपका ख नंबर हो जाएगा ना, A x square plus B x plus C होता है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप क्या होता है? तो A x cube plus B x square plus C x plus D होता है। तो कहाँ पे दिया गया? ऑप्शन नंबर ग में दिया गया, तो ऑप्शन नंबर ग बिल्कुल सही उत्तर है। तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सोचिए मत, कर लीजिए फटाफट से, है ना, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा अगर नहीं किए हैं तो। अगला क्वेश्चन है कि रैखिक बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी है? रैखिक बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी होती है? तो रैखिक बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी होती है जी? तो एक होती है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, ख नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न है कि द्विघात बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी होती है? यहाँ पे शून्य किस तरह से होगा, शून्यकों की संख्या कितनी होती है द्विघात बहुपद की? तो शून्यकों की संख्या कितनी होती है? तो द्विघात बहुपद शून्य की संख्या दो होती है ना जी। तो यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया गया है, अच्छा ऑप्शन जो है छूट गया है यहाँ से, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे दो याद कर लीजिए कि द्विघात बहुपद के शून्यकों की संख्या दो होती है। कौन कौन होती है? एक अल्फा होती है, एक बीटा होती है, ठीक है, इसे आप याद करके रखिएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न है कि त्रिघात बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी होती है? तो तीन होती है। तो तीन कहाँ पे दिया गया है? तो ऑप्शन ग नंबर में दिया गया है, तो आपका ग नंबर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि द्विघात बहुपद के शून्यक है, द्विघात बहुपद के शून्यक, तो द्विघात बहुपद के शून्य कौन कौन होते हैं? अल्फा और बीटा होते हैं, क्योंकि अभी आपको हमने बताया। तो अल्फा और बीटा जो होगा इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? चलिए अगला प्रश्न देखिए, काफी शानदार प्रश्न है कि एक घातीय रैखिक बहुपद का आलेख क्या होता है? तो एक घातीय रैखिक बहुपद तो जो बहुपद का जो आलेख होता है वह एक सरल रेखा होता है। क्या होता है? एक सरल रेखा होता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, क नंबर जो दिया गया आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, काफी शानदार क्वेश्चन है कि द्विघातीय बहुपद का आलेख क्या होता है। तो द्विघातीय बहुपद का जो आलेख होता है ना, वह याद करके रखिएगा कि उद्गतोमुखी या अधोमुखी परवलय के रूप का होता है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा क्या चीज़, बी नंबर या ख नंबर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, काफी शानदार प्रश्न है, अट्ठासी नंबर प्रश्न पे हम लोग पहुंच गए हैं, है ना। चलिए प्रश्न कह रहा है कि यदि किसी बहुपद का आलेख एक्स अक्ष को दो बार प्रतिच्छेद करती है तो शून्यकों की संख्या कितनी होगी? तो देखिए एक्स अक्ष पे कोई आलेख जो है जितनी बार प्रतिच्छेद करता है उतना ही होता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, ग हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे दो हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि यदि किसी बहुपद का आलेख एक्स अक्ष को एक पर प्रतिच्छेद करती है तो शून्य की संख्या कितनी हो जाएगी, तब एक हो जाएगी, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर, यानी कि ख हो जाएगा, है ना। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि द्विघात बहुपद A x square plus B x plus C की शून्यक अल्फा और बीटा हो तो शून्यकों का योग क्या होता है? तो देखिए अल्फा प्लस बीटा पर क्या होता है, माइनस बी बटे ए होता है, तो माइनस बी बटे ए कहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे ऑप्शन आपका क नंबर में दिया गया है, तो क नंबर आपका उत्तर हो जाएगा।
अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि द्विघात बहुपद a x square plus b x plus c के शून्यक अल्फा और बीटा होता है, शून्यकों का गुणनफल क्या होता है? तो सी बटे की ए होता है। गुणनफल सी बटे अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है? सी बटे ए होता है ना। तो सी बटे कहाँ पे दिया गया आपका ऑप्शन नंबर ए में, ग में दिया गया, तो ग नंबर आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? चलिए अगला प्रश्न, अगला जो प्रश्न कह रहा है कि द्विघात बहुपद x square minus two x plus three की शून्यक अल्फा और बीटा होती है तो शून्यकों का योग क्या होगा? अब देखिए यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा बराबर अभी आपको हमने बताया कि माइनस बी बटे होता है, तो माइनस बी तो माइनस माइनस यहाँ पे प्लस होएगा क्योंकि माइनस पहले से ही दो में है, तो माइनस बी अब बट्टी क्या हो जाएगा ए, ए का वैल्यू क्या है वन, तो माइनस माइनस प्लस यानी कि दो बट्टे वन बराबर क्या हो जाएगा दो। तो दो कहाँ पे दिया गया? ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, क में दिया गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर क आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि द्विघात बहुपद x square minus five x plus c की शून्यक अल्फा और बीटा हो तो शून्यकों का गुणनफल क्या होता है? सी बटे, तो सी बटे ए जो होता है, सी बटे ए, तो सी का वैल्यू कितना दिया गया है? यहाँ पे दिया गया है सिक्स और यहाँ पे दिया गया है क्या चीज़, यहाँ पे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे टू होना चाहिए, है ना जी, क्योंकि देखिए यहाँ पे जब तक टू नहीं होगा तो यहाँ पे ऑप्शन होगा ही नहीं, तो यहाँ पे टू होना चाहिए, इसे टू लगा, two x square minus five x plus six लिखिएगा टू, तो क्या हो जाएगा कट केगा तीन, और तब तीन होगा, ठीक है, तब तीन होगा, यहाँ पे टू छूट गया है टाइप करते वक्त, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है कि द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस नाइन के शून्य क्या होंगे? एक्स स्क्वायर माइनस नाइन तो शून्य के बराबर हो जाएगा जीरो, तो एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा नाइन, तो एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा रूट का नाइन, तो रूट का नाइन कीजिएगा तो कितना होगा प्लस का तीन, तो प्लस और माइनस दोनों में आता है, यानी क्या हो जाएगा plus minus root plus minus तीन, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा क्या चीज़ घ नंबर। अगला देखिए, अगला प्रश्न चारवें नंबर प्रश्न कह रहा है कि द्विघात बहुपद x square minus p x plus two की शून्यक अल्फा और बीटा हो तो शून्यकों का गुणनफल क्या होगा? तो शून्यकों का गुणनफल क्या होता है सी बटे ए होता है, यानी कि दो और बटे एक, यानी कि हो जाएगा दो। तो दो देखिए कहाँ पे दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ख में दिया गया, तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ख नंबर बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत तो ऐसा तो नहीं है कोई दिक्कत हो रहा है आपको पढ़ाते वक्त हमको? हाँ बहुत बढ़िया, समझ में आ रहा था, काफ़ी बढ़िया है। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि x square minus three x plus two की शून्य का अल्फा बीटा हो तो वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा का वैल्यू बताना है आपको। तो वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा का आपको अभी बताए थे ट्रिक कि बटा लगा दीजिए, बीच वाला मान लिख लीजिए, बीच वाला मान तीन है, आप उसके बाद से सबसे लास्ट वाला मान लिख लीजिए तो हो जाएगा दो है, और माइनस नहीं है तो माइनस हट को लगा दीजिएगा, माइनस है तो माइनस हटा दीजिए, यहाँ पे माइनस है तो माइनस को हटा देंगे, यानी कि प्लस कर देंगे तो तीन बटा दो हो जाएगा, तो तीन बटा दो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा। या आप निकालिएगा रूल से भी अभी आपको बताए थे, शुरू से आप देख रहे हैं तो बहुत बढ़िया है, आपको पता चल गई है कैसे ये बनता है, सारी चीज़ों को डिटेल्स करके आपको हमने बता दिया। तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि द्विघात बहुपद a x cube plus b x square plus c x plus d की शून्यक alpha comma beta comma gamma हो तो alpha plus beta plus gamma बराबर क्या होती है? तो आप सभी को पता है कि यहाँ पे क्या होता है जी, तो बिल्कुल इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा माइनस बी बटे ए होता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा क नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि द्विघात बहुपद त्रिघात बहुपद यहाँ पे होगा ना जी, यहाँ पे त्रिघात होगा बाबू, त्रिघात बहुपद a x cube plus b x square plus c x plus d की शून्य अल्फा कमा बीटा और गामा हो तो alpha alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha का वैल्यू जो होता है वो कितना होता है, तो दो दो करके शून्यकों का जो योग होता है वो कितना हो जाता है बाबू, तो सी बटा ए होता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका ग नंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा ग नंबर आपका सी बटा ए होता है। अगला देखिए, ये सारी चीज़ों को एकदम दिमाग में आपको बैठाते जाना है ना। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि द्विघात बहुपद x cube plus three x square minus x cube, यहाँ पे त्रिघात बहुपद होगा। देखिए द्विघात बहुपद टाइप हो गया ना जी, त्रिघात बहुपद x cube plus three x square plus two x plus one की शून्य अल्फा बीटा और गामा हो तो alpha plus beta plus gamma का वैल्यू ज्ञात कीजिए। तो अभी आपको हमने बताया कि अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, alpha plus beta plus gamma बराबर क्या होता है कि माइनस बी बटे, तो माइनस बी का यहाँ पे वैल्यू क्या है, यहाँ पे तीन है तो तीन हो जाएगा क्या चीज़ माइनस बी यानी कि हो जाएगा तीन, अब बटे ए, ए का वैल्यू क्या है वन है ना, तो माइनस तीन बटे वन क्या हो जाएगा माइनस का तीन हो जाएगा, तो माइनस का तीन देखिए कहाँ पे दिया गया है, तो आपका ऑप्शन नंबर ख में दिया गया है, तो आपका ख नंबर क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अब देखिए ये रहा अब हम सभी का लास्ट प्रश्न, सौ प्रश्न हम लोग कंप्लीट किए एक मॉडल सेट का। तो ये सौ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि द्विघात बहुपद a x cube plus b x square plus c x plus d की शून्य अल्फा बीटा और गामा हो तो अल्फा बीटा इंटू गामा का जो वैल्यू होता है वो क्या होता है, तो होता है माइनस डी बटे ए। तो माइनस डी बटे कहाँ पे दिया गया, तो ऑप्शन आपका डी नंबर में, ग नंबर में दिया गया है, तो ग नंबर आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो पचास सौ प्रश्न में से आपने कितने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दे दिया है, आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें और हमारा सपोर्ट करें। और आपके लिए देखिए कितना बेहतर कर रहे हैं। आपको बता दें कि आपकी जो ऑनलाइन टेस्ट है वो टेलीग्राम पे शुरू हो गई है, तो टेलीग्राम से जुड़ जाए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या टेलीग्राम पे जा करके आप dls education search कीजिएगा तो टेलीग्राम मिल जाएगी, वहाँ पे आपके लगातार जो है टेस्ट वगैरह भी हो रही है, है ना। तो जा करके आप अपना टेस्ट दीजिए और ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, प्ले स्टोर पर जा करके mantu sir या dls education लिख करके। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो।